हेलो गाइस वल्कम बाक, मुवें अड़ विट नेक्स चाप्टर रिविजन अर्लाइंड अवेलेबल बाकी रिविजन वीडियो नहीं देख लेए तो प्लीज देख लेए ना सारे चाप्टर्स के वन बाइवन स्टाट्स के रिविजन वीडियो अप्लाड होते रहेंगे सारे मैतेमाटिकल प्रॉपर्टीज कंसेप्ट्चल क्लारिटी फॉर्म्रस के साथ हैंड रिटन नोट्स है सो नोट डाउन करते लेना अगर किसी के बासे नोट्स है नहीं और अगर चाहिए तो कमेंट करके बताना सो गुगल ट्राइव पा लिक में शेर कर दोंगा सो फिला विदाव बस्टिंग इन फॉर्थर ताइम लेट्स साथ वाल इस रैंडम वेरियबल रैंडम वेरियबल क्या होता है सो रैंडम वेरियबल में से एक्स्प्रेमेंट विच इस परफॉर्म रैंडम ली और जिसका आउट्पूट हमेशे वेरि करता है वेरिय वेरिय कोई इस टॉस हैड टेल क्या हैंगा वेर नोट शोर कार्ड में से कार्ड इस ड्रॉन तो एवली टाइम कुण सा कार हैंगा में अर्श होगया तो संधिस्प्रिमेंट on paper वेरियबल वेरियबल सक Waarड़ वेरियबल सीथियल टाइप्स डाइप्स र cynκαड़ें आपढ़ किया मदनि सकते आप जो और चेंड बेष एब तो त्वाडियब्स दॉट सब्सक्राइब भी दो दो पर दो इसे एक्स्प्रिमें जो परफोर्म होने से पहले उसके क्या एक्सप्टविट आउपुट आश्कते हैं वो में imagine कर सकता हो experiment को perform करने से पहले such a random variable are scores discrete random variable then what is continuous continuous random variable are those random variable जो perform होने से पहले अन्दाज भी निलगा जा सकता है कि कितने expected output आ सकता है such a random variable are scores continuous random variable now, read carefully discrete random variable is said to be discrete if it takes only a finite और infinite but countable number of values, you can count the numbers finite infinite values लेकिड हैंग बर तुम बता सकते हैं कि वो कुछ तो जा सकता है such a random variable is called as discrete random variable then what about continuous so continuous random variable is a random variable that can take on any value in an interval of two numbers so कोई भी value ली जा सकते हैं misal की सोर पर joh coin, cards और सब में example पूर रहाँ that is all example of discrete random variable क्योंकि 52 card के coin में से 52 card के set मैं कोन सा card निका रहाँ वो निकालने से पहले मुझे पता है नी एक्जाक काड कुन सा है लेकिन मैं यह बोल सकता है कि जो काड आएंगा बावन में से कोई एक देगा कोई उड़ाएंगा तो क्या आएगा पता नी बट एक कंफर्म है कि हेड आएगा या तो तेली आएगा सो अपना बनावा है है इसको सामलटेनेसली पड़ाओगे तो ही आके तुम लोगो को यह याद रहेंगा अधर्वाइस याद अन्हें और जो अपने स्टोडन्ट है उनको यह आख रेडी चीज़े याद है को से के साथ इसी टेवल से अपन पढ़ता है सो धान्यना तो यह विल्ड़ाबल के आज भी अवि कितने टाइप से दो टाइप है कुनसे कुनसे हैं discrete and continuous so क्या लिखा है आप है discrete random variable and continuous random variable discrete random variable PD table निकलता है जो random variable discrete है उसका PD table क्यों निकलता है because discrete random variable का आपन sample space पता कर सकता है we are aware about sample space कि क्या sample space है अपने को all possible outcome पता चलते है in advance that's why आप है probability निकलना is possible so P of X is there PD table is there but here there is no PD distribution table आपे नहीं बनता in case of continuous so यहापे सिधा function प्रोवाइड किया जाता you cannot estimate the sample space in case of continuous random variable यही तो दोनों का differenciating point था so we are always provided with one equation always we are provided with one equation and here probability distributions means we are providing with an experiment say a coin is tossed three times and find PD table showing the number of hits so coin is tossed three times so पहले मुझे रेंज बता दो कि maximum coin toss करने के बाद 3 coin toss करने के बाद या 1 coin 3 बाद toss करने के बाद क्या samples space आता है 8 samples space क्या जाता है 8 अट शीर को से बाद the number of hits so three coin में उडा दिए है so maximum hit मुझे कितने दिख सकते है या तो zero number of hits मतल्क एक भी hit निया तीनों coin मैंसे या 1 coin पे हैए है या 2 coin हैट दिखा रहा है X means range set of X which is 0, 1, 2, 3 3 points है तो head कितने मिल सकते हैं या तो 1 भी नहीं या तो 1 या तो 2 या तो 3 हो इसके लोर कोई number आने से ला और इन सब की एक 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 प्रोबाबिटी पता करना is called as probability of सारे events so इतने सारे event है जो हो सकते हैं तीन को जुडाने के बार कि या तो मुझे 0 head मिले या तो मुझे 1 head मिले या तो मुझे 2 head मिले या तो मुझे 3 head मिले so इन सब की probability निकाल जी which is 1 by 3 by 3 by 3 by 1 by which formula by probability का फॉरणा n of y upon n of s probability के ओपर authentic मैंने छोटा सा वीडियो बना दिया है उसको देख लो आपे मैंने सारे फॉर्णास डिसकूस किया है so n of y n of s करके आपने यह चीज आपे निकाल दी so अब यह जो टेबल बना है complete टेबल है इस complete टेबल को बोलने का PD टेबल probability distribution table now question और इसके replacement में यह पर इस साइड में क्या होता है function that is f of x question क्या बनके आ सकता है कि PD टेबल check करो कि यह PMF एक ही नहीं है check whether PD टेबल is a PMF or not so to check PD टेबल is a PMF or not two conditions to be satisfied not only one or two both the conditions to be satisfied and what are those both conditions when PD टेबल is what is PMF probability is always lies between 0 to 1 we are all aware and sum of all probability is equal to 1 वही probability के concept यह पर भी लग जाएंगे और वह exactly लग रहा है satisfied हो रहा है तो PD टेबल को दुम PMF बोल सकते हो so यहीं लिकार two conditions to be satisfied read को आराम से कि probability of x will be greater than equal to 0 वही probability greater than 0 होती है and sum of all probability is equal to 1 and this one condition to be satisfied or both to be satisfied both to be satisfied जैसे यहां पर PMF चेक करने करें two conditions तुम जानते हो वैसे यहां पर PDF होता है that is probability density in the part of continuous random variable there is a continuous random variable there is a PDR probability density function उसको भी चेक करने के लिए two conditions are there function should be greater than equal to 0 जैसे यहां पर probability should be greater than equal to 0 यहां पर function should be greater than equal to 0 जैसे यहां पर summation should be equal to 1 वैसे यहां पर function का integration to be is equal to 1 so function को integrate का exactly answer 1 आता है function अगर greater than 0 है याने positive function है so such functions are called as probability density function in case of continuous random variable okay then discrete हो या continuous हो तुम लोगको find probability के question आ सकते हैं और अगर continuous में discrete में probability find out करनी है so using PD table तुम लोगो आराम से तुमने सारी events की probability निकालके बढ़ते बैटे हैं so इसी table में से तुम लोगको देख देखके सारी answer probability के आ जाएंगे but what about in case of continuous distribution you are a probability of the function मुझे एक रहना जमार देनी है कि continuous के case में तुम लोगको find out करने बोलेंगे सब कुछ integration निकालके आ जाता क्या change होता है तो limit change होता है so probability निकालनी है तो function जो दिया उसको simply integrate करो with respect to minus infinity to plus infinity and you will arrive at the probability तुम बोलेंगे minus infinity to plus infinity क्या है तो सारे questions हमने साहल किया है उसमें सब कुछ जाके चेक कर रहा है अदा जाएंगा अभी के लिए adjust मैं फास्ट ही आप बोल जुए आप है तो समझो भी हाव तो फाइंट प्रबाविटी आप सेट 2 to 4 प्रबाविटी आफ इवेंट वीचिस लाइस बेटीन 2 to 4 तो इसकेस में प्रबाविटी आपर लिमिट यहां पर रखा करते हैं expected value दोनों जगा पर फाइंट आप करना सकता है discrete के किसमें है तो फॉर्मला इस summation of x into p of x और continuous के case में है summation की जगा ले लिए integration again as I said कि continuous में सब कुछ integration से solve होना है और p of s की जगा लिए function so x into summation of x into p of x integration of x into f of x dx तुम बोलेगा expected value मतलब क्या expected value means average lambda mu mean इन सब को आपन क्या बोलता है expected value now various of x various of x का फॉर्मा तो तुम लोगों central tendency या disversion उस चाप्टर से पढ़ा है जब standard deviation का फॉर्मा या variance का फॉर्मा नो बनाना है हम बोलना चलते mean का formula 2 बार mean का formula この chapter में mean को इन को क्या बोलता है ऑपन e of x मतलना mean 2 82 mean बना coefficient which had all two standard deviation मतलते डहेंगा variance 2 इस बनात्य है weight या अनि पैस नंचा नो रागत अहरे ।्यक्या ष्ॉर्मा दित सबसे दो बार mean का फॉर्म मार तो दो वार e of x बिसमें मिन सब्सक्राइब एक बार स्काइब से पंडब आटाब पर दो विए प्रॉपर्मृरिबल की सारी कार्य एक इसके साथ एक इसके साथ रांडर विरेबल की सारी कार्ने कताम हो जाती सम्झो एक series है जिसमें number 25357 25357 और तुमने उसका तुमने e of x निकालके रखा है इस x series का तुमने e of x निकालके रखा है जो सम्झो whatever आया है सम्झो 4 आया 4 आया तुमने k है k number से multiply करना है बताब x के हर एक number को तुम multiply करने हो सम्झो number 8 से number 8 से so जो data बनेगा उसका जब तुम e of x निकालोगे तो that will be exactly same as e of x का जो चुट्टा असर आता उसको into it so k को individual multiply करो या e of x के answer को multiply करो तुमारा वो चीजी यह property बता दे ता कि e of kx is nothing but k into e of x e of x y is nothing but e of x into e of y e of a x plus b x is equal to a को बाहर निकालो a into e of x plus b plus b e of x plus y is equal to e of x plus e of y and minus है तो e of x minus e of y तो इन प्रॉपर्टी को अच्छे से लिख लो अगर किसी कुस्ट नहीं है क्योंकि इनके बर question बन क्या सकते है कोशन अल्रेडी बने वे इस्ट्यूट के बुक के पीछे इतना ही बस रेफर कर लो यह दस बारा मिनिट का वीडियो और तुम्हारा राइंडम वेलेबल का पीछे का सारा कोशन सौल हो जाएगा अगर इस तरीके के वीडियो सही में पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइंक शेयर कमेंट करना मत बुर्ना और आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करते रहेंगा इसे और वीडियो बनाते रहने के लिए और बाकी के वीडियो फिल्में में बनाते रहोंगा तो दैक्स टो आपके वीडियो तो प्लीज करते हैं तो प्लीज कर देना